मेरा प्रस्ताव कोई भी पालन नहीं किया जाता है पार्टी में, हम जब काम नहीं कर पा रहे तो इस पार्टी के साथ रहना I thought was a negative action. सबके साथ सबके विकास, सबके साथ सबके विश्वास और सबके साथ सबके प्रयास। मगर ये खाली वार्ता रह गया, ये जमीन पे भारत में इंप्लीमेंट नहीं हो पाया। भारत और इंडिया तो एक ही बात है, कोई फर्क नहीं है।
लोकसभा चुनाव 2024 से पहले देश में इंडिया और भारत पर बहस छिड़ गई है। विपक्षी गठबंधन का नाम इंडिया रखने के बाद से बीजेपी भारत शब्द को ज्यादा प्रमोट कर रही है, ये विपक्ष का आरोप है। ये विवाद तब बढ़ा जब जी ट्वेंटी समिट के निमंत्रण में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को प्रेसिडेंट ऑफ भारत के तौर पर संबोधित किया गया। विपक्षी दलों ने प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की जगह प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिखे जाने पर आपत्ति जताई। विपक्ष ने दावा किया कि केंद्र सरकार विपक्षी गठबंधन इंडिया से डरकर देश का नाम बदलने में जुटी है। इस बीच नेताजी सुभाष चंद्र बोस के पोते चंद्र कुमार बोस ने बीजेपी से इस्तीफा दे दिया। जाते-जाते उन्होंने भारत और इंडिया पर छिड़े विवाद पर अपनी प्रतिक्रिया दी, साथ ही अपने इस्तीफे की असल वजह भी बताई। क्या कुछ कहा, सुनिए।
देखिए, भारत की जो संविधान है, संविधान में स्पष्ट लिखा गया है, India that is Bharat, a union of states. तो भारत और इंडिया तो एक ही बात है, कोई फर्क नहीं है। तो आप इंडिया बोलिए या भारत बोलिए, जब बात, जब मुद्दा एक ही है तो इसके ये लेके जो कंट्रोवर्सी चल रहा है ये तो नॉन इशू है। देखिए, 2016 में मैं भारतीय जनता पार्टी में योगदान किया था। नरेंद्र मोदी जी का नेतृत्व, वो जो दिशा दिखाया था, हमको अच्छा लगा। मगर भाजपा में ज्वाइन करने का बाद जो राजनीति भाजपा करते हैं, इसके साथ मेरा जो आदर्श है, मेरा आदर्श शरद चंद्र बोस, मेरा दादाजी, आज उनका जन्मदिन भी है, और नेताजी सुभाष चंद्र बोस उनका छोटे भाई, इनका जो आदर्श है, सब धर्म को एक बना के भारतीय बोल के उन्होंने प्रतिष्ठित किया था। विभाजन का राजनीति, सांप्रदायिक राजनीति के खिलाफ उन्होंने लड़ाई किया था।
बंगाल स्ट्रेटेजी के बारे में हम काफी प्रस्ताव भाजपा को दिया है, केंद्रीय नेतृत्व को भी दिया है, पश्चिम बंगाल का भी भाजपा का जो स्टेट कमेटी है दिया है। मगर मेरा जो प्रपोजल है, माना जाता अच्छा प्रपोजल, मगर वो कभी इंप्लीमेंट नहीं हुआ। तो जब आदर्श मेरा प्रस्ताव कोई भी पालन नहीं किया जाता है पार्टी में, तो मेरा इस पार्टी के साथ रहना कोई काम की बात नहीं है। हम जब काम नहीं कर पा रहे तो इस पार्टी के साथ रहना I thought was a negative action. तो उसीलिए आई ऑफ कोर्स नड्डा जी को हम स्पष्ट बताया जे my good wishes are with the party, मगर आप सब संप्रदाय को एक कीजिए।